हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को। और इस अपडेट में हम पहले बात करने वाले हैं भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड से लेकर आई एक बड़ी अपडेट से। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा यह अनाउंस किया गया है कि defence defence research and development organisation के द्वारा जो Uttam active electronically scan array radar है, यानी उत्तम एसा रेडार है, इसके इंटीग्रेशन को फाइनलाइज किया गया है और जो कॉन्फ़िगरेशन है ये फाइनलाइज हो चुकी है। अब यहाँ पर इक्यावनवें एयरक्राफ्ट से जो उत्तम एसा रेडार है इसको इंटीग्रेट किया जाएगा। यहाँ पर बात हो रही है तेजस मार्क वन ए की, यानी आसान शब्दों में बात करें तो बीईएल ने कंफर्मेशन दे दी है कि इक्यावनवें तेजस मार्क वन ए से हमें जो उत्तम एसा रेडार है ये देखने को मिलेगा। इसके अलावा कुछ एडिशनल रिपोर्ट भी साझा करी गई है। बीईएल ने कहा कि जो उत्तम एसा रेडार तेजस के लिए सुनिश्चित किया गया है या जो जिस कॉन्फ़िगरेशन को सुनिश्चित किया गया है, इसमें आपको पुराने 720 टीआर मॉड्यूल से बढ़ करके 980 टीआर मॉड्यूल्स देखने को मिलेंगे। यानी कि ट्रांसमीटर रिसीवर मॉड्यूल की भी बात की जाए तो वो 720 से बढ़ करके 980 की संख्या को पार कर चुके हैं। और ये इंप्रूवमेंट निसंदेह रेडार की जो कैपेबिलिटी है इस पर सीधा प्रभाव डालेगा और solid foundation Tejas mark two variant के लिए जो रेडार विकसित किए जा रहे हैं उनमें भी देखने को मिलेगा। जो अपग्रेडेड उत्तम एसा रेडार है इसमें हमें 980 सदर टीआर मॉड्यूल्स देखने को मिलेंगे, जो कि इन्हेंस रेंज, रेजोल्यूशन और ट्रैकिंग कैपेबिलिटी ऑफर करेंगे। जो टीआर मॉड्यूल्स हैं इन्हें क्रिटिकल कंपोनेंट के तौर पर देखा जाता है रेडार सिस्टम में, क्योंकि ये टारगेट को डिटेक्ट करने, इंगेज करने और जो एक्सटेंडेड रेंज में ऑपरेट करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका को सुनिश्चित करते हैं। टीआर मॉड्यूल्स के नंबर को बढ़ाने का सीधा मतलब ये है कि जो हायर डिटेक्शन रेंज है वो हमें प्राप्त होगी और जो superior multi target tracking capability है ये भी हमें देखने को मिलेगी, जो कि आज के मॉडर्न एयर कॉम्बैट सिनेरियो में काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है। यही नहीं, जो इंक्रीज टीआर मॉड्यूल काउंट है ये रेडार की एबिलिटी को इन्हेंस करेगा, जहां पर डेंस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इन्वायरमेंट में ऑपरेट करना होता है तेजस मार्क वन प्लेटफॉर्म को। खासकर अगर हम बात करें तो यहाँ पर बहुत सारे मिशन ऐसे होते हैं जहाँ पर कॉन्टेस्टेड इन्वायरमेंट होता है और वहाँ पर इस प्रकार के रेडार सिस्टम एक महत्वपूर्ण भूमिका को सुनिश्चित करते हैं। इसके अलावा इनसे जो सिचुएशनल अवेयरनेस है ये भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती है और भारतीय वायुसेना यही चाहती है कि उनके एडवांस fighter aircraft में जो रेडार सिस्टम है वो भी काफ़ी एडवांस हो, ताकि किसी प्रकार की जो कमी है वो हमें देखने को ना मिले। अब अगर हम रेडार के फाइनल कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो ये बीईएल के द्वारा कंफर्म किया गया है कि उन्होंने ऑलरेडी जो फैब्रिकेशन है उत्तम एसा फायर कंट्रोल रेडार का ये शुरू कर दिया है और इसे बहुत जल्दी Tejas mark one A platform में इंटीग्रेट भी किया जाएगा। जो radar variant basically Tejas mark one A के लिए विकसित किया गया है ये ऑलरेडी एक्सटेंसिव टेस्टिंग से गुजारा जा चुका है और ये चीज़ें इंश्योर की जा चुकी हैं कि कंपैटिबिलिटी अच्छी हो और एयरक्राफ्ट में पूरी तरीके से ये फंक्शन कर सके। और इसके अलावा एयरक्राफ्ट के एवियोनिक और मिशन सिस्टम के साथ जो कंपैटिबिलिटी है इसको भी सुनिश्चित किया गया है। अब उत्तम एसा रेडार का जो सक्सेसफुल इंटीग्रेशन होगा तेजस मार्क वन ए में, ये हमारी फॉरेन डिपेंडेंसी को भी कम करेगा। आप सबको पता है कि अभी हम इजरायली रेडार पर डिपेंडेंट है, लेकिन ये रेडार उस डिपेंडेंसी को खत्म करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका सुनिश्चित करने वाला है।
बीईएल ने कह दिया है कि इक्यावनवा तेजस मार्क वन ए वो एयरक्राफ्ट होगा जिसे पहली बार उत्तम मार्क वन ए रडार मिलेगा और उसके बाद से ये एक स्टैंडर्ड इक्विपमेंट बन जाएगा आने वाले भविष्य के तेजस के लिए। यही नहीं, अपग्रेड के माध्यम से अगर भारतीय वायुसेना चाहेगी तो जो existing Tejas mark one A की फ्लीट है उनमें भी इन एडवांस एडवांस रडार को अपग्रेड के थ्रू इक्विप किया जा सकेगा और ये हमें बहुत सारी कस्टमाइजेशन के लिए वे अलाउ करेंगे। इसके अलावा जो हम तेजस में 100% इंडिजनाइजेशन चाहते हैं, इसमें ये एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है। सिर्फ यही नहीं बल्कि बीईएल ने यह भी कहा है कि तेजस मार्क टू के लिए जो उत्तम का नेक्स्ट जनरेशन रेडार सिस्टम है ये भी ऑलमोस्ट तैयार है और तेजस मार्क टू में उसका इस्तेमाल किया जाएगा। तो एक चीज़ तो स्पष्ट है कि आत्मनिर्भर भारत इनिशिएटिव के अंतर्गत ये जो बड़े कदम है इनके अब सकारात्मक परिणाम हमें देखने को मिल रहे हैं और हम आशा करते हैं कि वो पार्ट जो भी हम इम्पोर्ट करते हैं उन्हें भी आगे चल के इंडिजनाइज किया जा सके, जिससे कि आत्मनिर्भरता को हम प्राप्त करें। बात कर लेते हैं एक ऐसे रिपोर्ट के बारे में जिसने काफ़ी ज़्यादा उत्साह जगा दिया है डिफेंस एंथुजियास्ट के मन में, और वो है Su-57 Felon के India आने की खबर। आप सबको याद होगा Aero India 2023 में एक ऐसा घटनाक्रम हुआ था जो आज तक चर्चा का विषय बना हुआ है और वो है एफ थर्टी फाइव लाइटनिंग टू का भारत आना। ऑल ऑफ अ सडन हमें ये सबको, हम सबको ये पता चला था कि जो अमेरिकन प्लेटफॉर्म है ये भारत आ रहा है और ये पहली बार था जब भारत की भूमि में कोई fifth generation fighter aircraft land किया था और अब शायद दोबारा हमें ये अवसर देखने को मिल सकता है। इस बार हम बात एफ थर्टी फाइव लाइटनिंग टू की नहीं करने वाले हैं, बल्कि हम एक और फिफ्थ जनरेशन fighter aircraft जो कि Su-57 Felon है इसके बारे में बात करने वाले हैं। और इस बात के पीछे की वजह भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आपको याद दिला दें कि इस समय चाइना में जुहाई एयर शो 2024 का आयोजन हो रहा है, जहां पर हाईली एंटिसिपेटेड जो Russian Su-57 Felon fighter aircraft है ये आ चुका है और ये पहली बार है जब किसी ओवरसीज एक्सरसाइज में ये पार्टिसिपेट कर रहा है और इसने जो करतब है वो दिखाने शुरू भी कर दिए हैं और लोगों का मन मोहना इसने ऑलरेडी शुरू कर दिया है, क्योंकि आप सब जानते हैं कि ये एयरक्राफ्ट अपने एक्सट्रीम मनूवरेबिलिटी के लिए जाना जाता है। और अब यहाँ पर एक्सपर्ट्स ये भी मान रहे हैं कि क्योंकि अब ये चाइना आया है और Russia के तरफ से, रशियन मीडिया आउटलेट की तरफ से ये क्लेम भी किया जा रहा है कि अब जितने भी प्रसिद्ध एयर शोज हैं वहाँ पर ये अपनी भूमिका को सुनिश्चित करेगा। तो ऐसे में माना जा रहा है कि इसकी झलक अब डिफेंस एंथुजियास्ट को Aero India 2025 में देखने को मिल भी सकती है। अच्छा, इसके पीछे की वजह भी है। एक बार को हम मान लें कि ये खबर निरर्थक है, लेकिन जो वजह है वो काफ़ी वाजिब है। आपको याद दिला दें कि भारत को लगातार ये एयरक्राफ्ट पुश किए जाते रहे हैं Russia की तरफ से, फिर चाहे Su-57 Felon हो या Su-75 चेकमेट हो, ये दोनों एयरक्राफ्ट भारत के समक्ष कई बार प्रस्तुत किए गए। और Aero India 2025 से बड़ा जो अवसर है वो क्या हो सकता है Russia के लिए कि वो इनका एक लाइव डेमोन्स्ट्रेशन भारत के सामने रखे। हालांकि भारतीय वायुसेना और भारत की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अभी तक ये कंफर्म नहीं किया है कि इनके पार्टिसिपेशन होंगे या नहीं, लेकिन जो मीडिया आउटलेट है, फिर चाहे वो फॉरेन मीडिया आउटलेट हो या इंडियन मीडिया, और इसमें चर्चाएं काफ़ी ज़्यादा चल रही हैं। Su-57 को नेटो रिपोर्टिंग नेम फेलन दिया गया है और इसे बेसिकली अमेरिका के एफ ट्वेंटी टू रैप्टर और एफ थर्टी फाइव लाइटनिंग टू के जवाब में Russia के द्वारा बनाया गया है।
ये एक सुपर मैनूवरेबल स्टेल्थ एयरक्राफ्ट है जो कि सिंगल सीट कॉन्फ़िगरेशन के साथ देखने को मिलता है। और सबसे खास बात तो ये है कि भारत में इसके लोकल प्रोडक्शन तक का ऑफर Russia के द्वारा दिया गया है। भारत इस प्रोग्राम का हिस्सा था। आपको याद होगा एफजीएफए के अंतर्गत भारत ने Russia के साथ डील फाइनलाइज करी थी और भारत ने जो मिलियंस ऑफ डॉलर की या यूँ कह लें बिलियन डॉलर की जो इन्वेस्टमेंट है वो करने का फैसला किया था और भारत ने एक बड़ी इन्वेस्टमेंट कर भी दी थी, इस उम्मीद के साथ कि आने वाले भविष्य में एक बड़ी संख्या में ये एयरक्राफ्ट भारतीय वायुसेना को ज्वाइन करेंगे। लेकिन दो हज़ार अठारह आते आते भारतीय वायुसेना को ये बात समझ में आ जाती है कि ये एयरक्राफ्ट उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से नहीं बनाए जा रहे हैं और इनके स्टेल्थ प्रोफाइल पे भी लगातार जो सवाल है वो उठता रहा था। और बाद में दो हज़ार अठारह में भारत ने अनऑफिशियली इस प्रोग्राम से खुद को बाहर कर लिया था। लेकिन तब से Russia को इस चीज़ की उम्मीद है कि भारत एक बार फिर से इस प्रोग्राम में आएगा, इसको ज्वाइन करेगा और दोनों देश मिल करके एक एडवांस जो फिफ्थ जनरेशन fighter aircraft है उनको बनाएंगे। और अब यहाँ पर Aero India क्योंकि आने वाला है और हमें बहुत सारे सरप्राइज मिलने की उम्मीद है। अगर हम र्यूमर्स की बात माने तो तेजस मार्क टू की पहली झलक, Su-57 Felon का आगमन, एफ थर्टी फाइव का फिर से भारत आना और भी कई सारे सरप्राइजेज हैं जो संभावित है कि हमें मिल सकते हैं। एक्सपर्ट्स का मानना है कि अगर ये एयरक्राफ्ट आता है तो Russia के पास एक फेयर चांस होगा इस एयरक्राफ्ट की एक्चुअल कैपेबिलिटी को भारतीय वायुसेना के जो अधिकारी है और पायलट्स हैं उनके समक्ष रखना, जहां पर भारत एक बार फिर से इस प्रोग्राम को री इवेलुएट कर सके। और ऐसे में चांसेस ज़्यादा होंगे कि भारत इसमें किसी प्रोग्राम को एमआरएफए में एंट्री दिलवा सकता है, क्योंकि रिपोर्ट्स का दावा है कि एमआरएफए में जो एफजीएफए है अब इनको भी कंसीडर किए जाने की बात सामने आई है। लेकिन ये सारी बातें मीडिया सोर्सेस से हैं, इसलिए इनकी पुष्टि तो नहीं की जा सकती है, लेकिन उम्मीदें प्रबल हैं कि ये एयरक्राफ्ट में देखने को मिल सकता है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।